नमस्कार, स्वागत है एक नए वीडियो में। और आज हम बात कर रहे हैं जब आपका लगन का लॉर्ड सप्तम हाउस में होगा तो आपको किस प्रकार के परिणाम यहाँ पर मिलेंगे। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे यहाँ तुला लगन से लेकर मीन लगन तक। सबसे पहले जान लेते हैं यहाँ पर जो आपका 1st lord 7th house में होने से एक जनरल उसका प्रेडिक्शन क्या होगा। तो उससे भी पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप पहली बार हमारा वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे हमारे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहें। तो देखिए, जब लगन का लॉर्ड सप्तम हाउस में होता है तो देखिए फर्स्ट हाउस दर्शाता है अपनी पर्सनैलिटी को, आपके कैरेक्टर को, आपके टेम्परामेंट को, आपके एटीट्यूड को, आपके एम्बिशंस को, आपके लुक्स को। तो ये सारी चीज़ें फर्स्ट हाउस में आती हैं। अब 7th house इसका जस्ट ऑपोजिट होता है। तो ऑपोजिट ये आपका खुद का हाउस है, ये आपका पब्लिक हाउस है, यानी पब्लिक जनता का हाउस है 7th house. अब 7th house spouse का भी है, मैरिज का भी है, सेक्सुअल रिलेशंस का है, इसके अलावा ये कोर्ट एग्रीमेंट्स का है, कॉन्ट्रैक्ट का है, और जो हमारे ओपन एनिमीज होते हैं यानी खुले शत्रु होते हैं जो बिल्कुल हमारे सामने आ जाते हैं, उनका ये हाउस है। और यहाँ पर जब लगन के लॉर्ड आ जाते हैं तो ऐसे जातक सभी प्रकार की साझेदारी, चाहे वो बिजनेस में हो या मैरिज में हो, उसमें वो इंटरेस्टेड रहता है। ऐसे जातक अपने आप को दूसरों में खोजने की कोशिश करते हैं, विशेषकर अपने लाइफ पार्टनर में। ऐसे जातक शादी के बाद बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस करते हैं। जिनका 1st lord 7th में होता है उनका जन्म जनता की सेवा यानी दूसरों की सेवा के लिए ऐसे लोगों का जन्म होता है। इसके अलावा ऐसे जातक पब्लिक की सेवा के लिए ही जन्म लेते हैं। अब पब्लिक में कोई भी काम हो सकता है, जैसे राजनीति या डॉक्टर का जो कार्य है वो भी पब्लिक सर्विस में ही आता है। इसके अलावा जो टीचर होता है, अध्यापक, उसका काम भी कुछ ऐसा ही है, वो अपनी लाइफ दूसरों के लिए जीते हैं। हाँ, तो ये सारी चीज़ें इसमें आती हैं। इसके अलावा अन्य वो कार्य जिसमें लोगों को कोई जातक अच्छी सलाह दे सकता हो, उनका भला कर रहा हो, ऐसे सभी कार्य इसमें आते हैं। ऐसे जातकों का पब्लिक में बहुत ज़्यादा मान सम्मान होता है। इनका घर में बहुत ज़्यादा मान सम्मान हो या ना हो, लेकिन पब्लिक इनका बहुत ज़्यादा सम्मान करती है। इसके अलावा ये पब्लिक फिगर होते हैं। जो लोग जिनके फॉलोवर सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा होते हैं, वो ये समझ लीजिए कि वो उनके यही कंडीशन हो सकती है उनके लगन चार्ट में, उनका जो फर्स्ट का लॉर्ड है वो सप्तम में हो सकता है।
तो ये पब्लिक फिगर होते हैं, यानी पब्लिक में बहुत ज़्यादा फेमस होते हैं, इनके बहुत ज़्यादा फॉलोवर होते हैं। ये किसी भी विषय पर जिस पर ये एक्सपर्ट होते हैं, जिसमें ये एक्सपर्ट होते हैं और उस पर ये बहुत अच्छी सलाह लोगों को दे सकते हैं। ऐसे जातक बिजनेस को बहुत अच्छी तरीके से हैंडल कर सकते हैं क्योंकि ये दूसरे लोगों को बहुत अच्छे तरीके से हैंडल करते हैं। ऐसे जातकों के जीवन में या तो बिजनेस या लाइफ पार्टनर अथवा इन दोनों के द्वारा संपन्नता आती है, यानी ये बहुत ज़्यादा संपन्न होते हैं या तो बिजनेस के द्वारा या लाइफ पार्टनर के द्वारा या दोनों के द्वारा ही। ऐसे जातकों को लोग बहुत ज़्यादा फॉलो करते हैं, इनके फॉलोअर बहुत ज़्यादा होते हैं। ऐसे जातक अपना सारा जीवन दूसरों की सेवा और भलाई में लगा देते हैं। ये अपने जीवन साथी के प्रति बहुत ज़्यादा समर्पित रहते हैं और उनका ख्याल भी बहुत ज़्यादा रखते हैं। जिन जातकों का लगन को स्वामी 7th house में हो, वे किसी ऐसे व्यक्ति से या ऐसे जातक से शादी करते हैं जिसको वे पहले से ही जानते हैं। इसके अलावा इनका जीवन साथी इनकी पसंद का ही हो सकता है। ये घर वालों को अपना जीवन साथी खुद चुनकर बताते हैं शादी के लिए। ऐसे जातकों का जीवन साथी इन्हीं की सेम कास्ट का हो सकता है। हालांकि राहु जैसे ग्रहों का अगर सप्तम हाउस पे प्रभाव हो तो रिजल्ट कुछ अलग ही हो सकते हैं। इसके अलावा ऐसे जो जातक हैं वो अपने जीवन साथी की ही एक छाया होते हैं। ये जातक बहुत बड़े बिजनेसमैन हो सकते हैं। तो ये तो थी कुछ जनरल प्रेडिक्शन जो लगन का स्वामी आपका सप्तम में होने से उसके जो परिणाम मिलते हैं वो इस प्रकार के होते हैं। अब यहाँ पर आपके लगन के अनुसार हम जानेंगे तो सबसे पहले हमारे सामने यहाँ तुला लगन की ये कुंडली है और इसका जो लॉर्ड है फर्स्ट हाउस का वो यहाँ सप्तम में है। तो अगर आपका सप्तम में है शुक्र, आपका तुला लगन है और आपका शुक्र सप्तम में है तो इसको आप ध्यान से सुनिए। देखिए, जब यहाँ पे शुक्र आएगा तो ये वृषभ लगन का जो स्वामी है, यानी वृषभ लगन वालों को जिस प्रकार के रिजल्ट मिलते हैं वैसे ही रिजल्ट आपको यहाँ मिलेंगे। ये ऑपोजिट सेक्स के प्रति बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है। आप कई लोगों की तरफ आकर्षित होंगे, आप अपने पार्टनर की तरफ भी बहुत ज़्यादा आकर्षित होंगे और उनसे बहुत ज़्यादा पैशन की अपेक्षा करेंगे। आप अपने पार्टनर को बहुत ज़्यादा लाइक भी करेंगे, ये हो सकता है। इसके अलावा यहाँ पर शुक्र आपको जो दूसरे लोग हैं, अदर जो पीपल हैं आपके पार्टनर के अलावा, उनसे रिलेशनशिप के लिए भी अट्रैक्ट करता है। तो आगे बढ़ते हैं और अब देखते हैं वृश्चिक लगन वालों के लिए। तो वृश्चिक लगन वालों के लिए यहाँ मंगल इनके लगन के लॉर्ड होकर जब सप्तम में आएंगे तो वही बात हो जाएगी जो यहाँ पर मेष लगन वालों के लिए है। मेष लगन वालों का नेचर और इनका नेचर कुछ कुछ ऐसा ही रहेगा।
यानी कि यहाँ पर मंगल का आना, ये 7th house से जुड़े हुए मामलों में फाइटिंग नेचर के होंगे। अपने स्पाउस से लड़ लेंगे, अपने बिजनेसमैन से इनका झगड़ा हो जाएगा, यानी बिजनेस जो पार्टनर्स हैं इनके उनसे इनका झगड़ा हो जाएगा। इसके अलावा इनका जो स्पाउस है वो या तो बहुत बड़ा बिजनेसमैन हो सकता है या वो फाइनेंस से जुड़ा हुआ कोई कार्य करता हुआ हो सकता है। स्पाउस का जो स्पीच है, यानी उसकी जो बोलने की क्षमता है, बोलने का जो स्टाइल है, वो बहुत ही अच्छा होगा। इसके बाद हम आगे बात करते हैं धनु लगन के लिए। धनु लगन के लिए यहाँ लगन के लॉर्ड गुरु जो कि सप्तम में आ जाते हैं, तो ये मिथुन राशि में आते हैं। यहाँ पर मिथुन राशि में होने से देखिए बुध यहाँ दर्शाता है स्पीच को, मीडिया को, टेक्नोलॉजी को, यानी कि जो 7th house है उसका लॉर्ड तो बुध ही है, तो बुध दर्शाता है यहाँ पे स्पीच को, मीडिया को, टेक्नोलॉजी को और स्टडीज को। जबकि यहाँ जो गुरु जैसा प्लेनेट है वो आने से यहाँ स्पिरिचुअल टाइप की जो चीज़ें हैं उनको ये दर्शाता है। तो आप स्पिरिचुअल जो चीज़ें हैं उनका कोई बिजनेस कर सकते हैं, जैसे लाइक पामिस्ट्री वगैरह, एस्ट्रोलॉजी वगैरह, उनका कोई भी आपका बिजनेस हो सकता है। या फिर यहाँ पे यह हो सकता है कि आपके स्पाउस का स्पिरिचुअलिटी और फिलोसॉफी से बहुत ज़्यादा संबंध हो, आपका स्पाउस आपकी लाइफ में स्पिरिचुअलिटी लेकर आता है। ये आपके लिए रिजल्ट रहेंगे। अब आगे बढ़ते हैं और मकर लगन के लिए जान लेते हैं। मकर लगन का लॉर्ड जो कि शनि है, शनि यहाँ पे कर्क में होगा, तो कर्क राशि का जो लॉर्ड है चंद्रमा, वो काफ़ी सॉफ्ट प्लेनेट है, बहुत ज़्यादा फास्ट मूविंग प्लेनेट है, जबकि शनि बहुत स्लो प्लेनेट है। तो शनि आएगा सप्तम में, यहाँ शनि अच्छा फील नहीं करेगा। सप्तम हाउस में ये कुछ ऐसे स्ट्रॉन्ग इवेंट्स आपकी लाइफ में लेकर आएगा यहाँ पर शनि, जिनसे आप बहुत कुछ सीखेंगे और आपकी लाइफ में एक तरह से वो बहुत अच्छे, बहुत महत्वपूर्ण लेसन होंगे वो, जो आपको आगे बढ़ने में मदद करेंगे। आप उनसे बहुत कुछ सीखेंगे और अपनी लाइफ को बेहतर बनाएंगे, यानी जीवन के कठिन पाठ ही आपको पढ़ाएगा। अब हम बात करते हैं यहाँ पे कुंभ लगन के लिए। कुंभ लगन के लिए इनका जो लॉर्ड है लगन का वो होगा शनि, और शनि जब सप्तम में सूर्य की राशि में आ जाएगा तो सूर्य की राशि में होने की वजह से देखिए यहाँ पे क्या हुआ कि दोनों ही हार्शनेस के लिए जाने जाते हैं, दोनों ही शनि और सूर्य। तो आपको इस प्लेसमेंट की वजह से अपने मैरिड लाइफ का जो पार्टनर है उससे और आपके जो बिजनेस पार्टनर्स हैं उनके साथ पार्टनरशिप में सावधानी रखनी चाहिए। यही आपको रिजल्ट मिलेगा, आपको सावधान रहना होगा।
अब हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ देखते हैं मीन लगन के लिए। मीन लगन के लिए जब लगन के लॉर्ड यहाँ गुरु इनके 7th house में आते हैं तो यहाँ आती है कन्या राशि, और कन्या राशि जो कि बुध की राशि है, तो यहाँ पर ये जो राशि है इसका संबंध है हेल्थ इश्यूज से, इनिमीज से और रेस्पॉन्सिबिलिटी से। और गुरु का यहाँ आना आपको बहुत ज़्यादा अनुशासित बनाएगा, विशेषकर शादी के बाद तो बहुत ही ज़्यादा ये आपको अनुशासित बनाएगा। शादी के बाद ये चीज़ आप में ज़रूर आएगी। यहाँ पे आपका कुछ हो सकता है आप और आपका जो स्पाउस है वो कहीं ना कहीं फिलोसॉफी से, स्पिरिचुअलिटी से जुड़ा हुआ कोई कार्य कर सकता है, यानी आप दोनों ही ऐसा कोई काम कर सकते हैं। आपको और आपका जो स्पाउस है उसको हेल्थ इश्यूज से सावधानी रखनी चाहिए। कई बार आपको हेल्थ इश्यूज की संभावना बनेगी। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, हमारे वीडियोस पहली बार आपने देखा है, तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे आपको इस प्रकार के वीडियोस मिलते रहेंगे। Thank you.